Time it's a cost of a money. सोच क्यों पैदा होती है? जब हम देखते हैं कि हमारे जो बीच के अंदर की जो बातें ना वो एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं हो रही होती हैं। इंसान को ना अपनी ज़ात का सबसे पहले मुहासबा करना चाहिए। स्विच ऑफ उस टाइम करते हैं जब आपको लगता है कि आपके पास जीने के लिए या किसी भी चीज़ से रिलेटेड आपके पास ऑप्शन है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं तमाम लोग? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं। और मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ अपने तमाम उन देखने वालों की। तो आइए आज के चल के टॉपिक पे हम बात करते हैं। जो हमारी लाइफ में प्रॉब्लम क्रिएट होता है ना, वो हमारी सोच से होता है, क्योंकि हमारी एक मनफी सोच होती है जिसकी वजह से हम समटाइम बहुत ज़्यादा गलत करते हैं अपने साथ, बहुत गलत कर जाते हैं। सोच क्यों पैदा होती है? जब हम देखते हैं कि हमारे में आपस में लड़ाई झगड़ा और हमारे तनाव, जो हमारे जो बीच के अंदर की जो बातें ना वो एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं हो रही होती हैं, वहाँ से ये सोच कदम लेती है। हम हमेशा यही चाहते हैं कि सामने वाला बंदा जो है वो हमारी बात को ज़्यादा सुने, हमारी बात पे ज़्यादा इम्प्लीमेंट करे, जो हम कह रहे हैं that is you know like बिल्कुल परफेक्ट है, बिल्कुल सही है, और मैंने जो कहा है तो ये गलत हो ही नहीं सकता, और मैंने जो कहा है पहले वो सुनो। अगर हम सुनने की सलाहियत को, मैं ये समझती हूँ कि अगर हम थोड़ा सा पैदा कर लें तो रिश्तों के बचाव में बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमको लाइक मजबूत कर सकती हैं एक रिश्ते के अंदर। सेकंड पॉइंट मेरा ये है कि फिर हम आ, जब किसी से एग्रेसिव हो जाते हैं और कोई हमसे बेज़ार हो जाता है तो हम बेहतर की तलाश में निकल जाते हैं। अच्छा, बेहतर की तलाश में निकलने से पहले मैं ये समझती हूँ कि हर इंसान को ना अपनी ज़ात का सबसे पहले मुहासबा करना चाहिए कि is this I am able to do like her या हिम, what ever जो भी कोई है, कि मैं इसके लायक हूँ भी या नहीं हूँ। एक तो ये चीज़ डेफिनेटली जब आपसे कोई बेजार हो रहा होता है तो सोच के बाद जो दूसरा ख्याल आपकी लाइफ में आता है वो बेहतरी की तरफ जा रहा होता है कि आपने अपनी ज़िंदगी में बेहतर करना है। तो बेहतर के लिए सबसे पहले मैं यही कहूँगी कि लर्न your self, अपने आप को पढ़ें, अपने आप को जानें, उसके बाद दूसरे की ज़िंदगी में कदम रखें, कोई काम करें, कोई कारोबार करें, कोई ज़िंदगी में कोई ऐसा फ़ैसला लेने की कोशिश करें। और सबसे ज़्यादा मैटर जो करता है, मैं ये समझती हूँ कि आप नेगेटिव और प्लस पॉइंट्स जो होते हैं ना, उनको दोनों को आप लिखें। थर्ड पॉइंट मेरा ये था कि जैसे ही हमारी लाइफ में फ़ौरन से जो भी इख्तलाफात होते हैं किसी भी हिसाब से, काम के हिसाब से, रिलेशंस के हिसाब से, या कहीं किसी जगह पे स्विच करने के हिसाब से हमारे पास ऑप्शन होता है। किसी इंसान को अगर आपने देखना है तो आप उसके रिलेशंस देखें वो कितने पुराने हैं, रिलेशन किस तरह आपके उनके दोस्त कितने पुराने हैं, उनके कुलीग्स कितने पुराने हैं, वो कौन सी जगह पे कितना टाइम तक काम करता था ना। तो इस तरह आपको बड़ा पता चल जाएगा कि ये बंदा कितना ज़्यादा मुस्तकिल मिजाज है। कुछ ना कुछ बस होना चाहिए और ये नहीं तो वो, वो नहीं तो वो, ये मुस्तकिल मिजाज नहीं होते हैं। Without any kind of uh, option, I'm 100% sure no one can be like a switch on any kind of a where. किसी भी लिहाज से भी किसी ने ये ये सब गलत, ये ड्रामा, ये सब झूठ है, ये सब अजीब सी बातें, सॉरी टू से, ये एक दूसरे के साथ झूठ और एक बकवास करने वाली बात होती है। अच्छा, बहुत सारी बातें तो मैंने आपसे कही, लेकिन अब मैं ये समझती हूँ कि खुदा न खास्ता अगर आपको काम से रिलेटेड, आपको रिलेशनशिप से रिलेटेड या फिर आपको अपनी हेल्थ से रिलेटेड अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, आप समझते हैं कि आप अकेले हैं, आपके पास कोई नहीं है और किसी के पास टाइम नहीं है आपके लिए। आजकल के दौर में वो मैंने जो स्टार्ट में एक बात कही थी कि time it's cost of a money, ठीक है। अगर ये बात आप किसी अनएजुकेटेड इंसान को कहेंगे ना तो वो कहेंगे ये तो बिकाऊ है, जबकि ऐसा नहीं है। ये एक लॉजिकली वर्ड है, ये एक तकिया कलाम है। जिसने अपने वक्त की कदरों कीमत जान ली, जिसने अपनी पहचान कर ली, वो अपने आप को इस तरह दुनिया में या लोगों के आगे ख्वार नहीं करेगा, ठीक है। तो पॉइंट is that कि मैं ये समझती हूँ कि अपनी ज़िंदगी में जो लोग आपको टाइम दे रहे हैं आप उनको टाइम दें, जो लोग आपको टाइम नहीं दे रहे हैं आप उनको अपनी ज़िंदगी में कारोबार हो चाहे एक्स वाई जेड जो भी, उनको टाटा बाय बाय कर दें, ठीक है। The second one is that option, आप भी सोचें, आप भी अपनी ज़िंदगी को जिएं, गुजारें नहीं। क्यों? किसी के दूर जाने से कोई मर नहीं जाता, ये बात अलग है कि जीने के अंदाज बदल जाते हैं। तो ज़िंदगी जिएं, ठीक है, और बहुत सारी नेमतें हैं। आप एक चीज़ को क्यों पकड़ के बैठ जाते हैं, ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं हुआ, ये नहीं हुआ, ये नहीं हुआ। भाई अल्लाह ताला ने आप just focus in your around, in your home specially. If me, मुझे एक टाइम रियलाइज़ हुआ कि यार मुझे अल्लाह ताला ने कोई चार पाँच हज़ार लाइक मेरे पास कपड़े हैं, ठीक है, मुझे अल्लाह ने दिए, मैं हालांकि मैं एक हूँ, जाना तो मैंने एक कफन में है, ठीक है। शैम्पू एक होना चाहिए, हम दस दस रख लेते हैं। लिपस्टिक्स हैं जो कि हमारे पास पाँच पाँच चार चार सौ लिपस्टिक्स रखी हुई होती है, सौ सौ लिपस्टिक्स होती हैं।
कहने का मकसद ही कि आपके अराउंड बहुत सारी नेमतें हैं जो अल्लाह ताला आपको खाना खिला रहा है, सुला रहा है, उठा रहा है, बिठा रहा है। सबसे बड़ी बात कि हम सब अल्लाह ताला के बंदे हैं, ये दुनिया का सबसे बड़ा क्रेडिट है, ठीक है। हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। सॉरी मैं अब आप बोलेंगे कि जी सर पे दुपट्टा नहीं लिया और आपने नाम ले लिया, देखें इसके लिए कोई ज़रूरी है, लेकिन मैंने अभी बात करते करते फ़्लो में बोल दिया इस्लाहतन ना, तो इसके लिए मैं माजरत चाहती हूँ। तो दूसरा ये कि ना हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं, ठीक है। हम लोगों ने ज़िंदगी को, कारोबार को, पैसे को और अपने अराउंड जो हमारी अपनी ज़ाती इस जिस्म की जो ज़रूरत है ना, उसको बड़ा फोकस किया, बड़ा टारगेट किया हुआ है। और बहुत सारी जो ज़िंदगी की चीज़ें हैं, लाइक लोगों को हमने अपने लिए जिसे कहते हैं ना कि वो कर लिया है, मुसल्लत कर लिया है। ये है तो ठीक है, अगर ये नहीं तो मैं मर जाऊंगा, नहीं, ये कारोबार में लॉस हो गया अब तो मैं ज़िंदगी में कुछ कर नहीं सकता, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं इस मुल्क में रहता हूँ, इस मुल्क के अलावा मैं कहीं जा नहीं सकता। No, you should focus in your brain, whatever you want to do in your life, just think about yourself and inshallah time will become and you have to achieve your targets, ठीक है। क्यों? क्योंकि जब अल्लाह ताला ने भी ये दुनिया बनाई तो परवरदिगार ने इस बात को सोचा, अल्लाह ताला ने गुमान किया हमारी ज़िंदगी बेहतर होने के लिए हमारे जो थॉट्स हैं, जो हमारे गुमान हैं, वो बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं। सो बराए मेहरबानी you should concern yourself, ठीक है। आप अपने बात में, अपने दिमाग में, सोच में पॉजिटिव सोच लेकर आएँ, आगे बढ़ने का करें। जैसे और लोग आपकी लाइफ को डिस्ट्रॉय कर देते हैं, ख़राब कर देते हैं, तो आप भी निकलें, why not you also achieve your targets, ठीक है। अल्लाह ने सोचा दुनिया बना दी, अल्लाह ने सोचा पहाड़ बनाने हैं, पानी के अबशार बनाने, सब कुछ किया, सब कुछ अल्लाह ताला ने सोचा और हो गया। और परवरदिगार खुद भी तो कह रहा होता ना कि मैं तुम्हारी सोचों में हूँ, तुम्हारे गुमान में हूँ, तुम जैसा मुझे सोचोगे, जैसा गुमान करोगे, मुझे वैसा पाओगे। तो इंसान के लिए भी मैं आपसे यही कहूँगी कि कोई भी इंसान है, what ever, पूरी दुनिया में आपके दुश्मन क्यों ना हो, आपके साथ बुरा करने वाले क्यों नहीं है, उनके लिए अच्छा सोचें। जो गलतियां मैं समझती हूँ मुझसे हुई हैं या जो लोग आपके साथ कुछ गलत कर चुके हैं, तो उसको आप पॉजिटिव लेना शुरू कर दें। क्यों? क्योंकि इससे हमारी अपनी ज़ात का नुकसान हो रहा है। आप, मैं ये समझती हूँ कि ठीक है, बुरे लोग आपको ज़िंदगी में सबक दे के जाते हैं, आपकी ज़िंदगी में वो लोग जो है ना, जो लोग आपकी ज़िंदगी को ख़राब करते हैं, जो बर्बाद करते हैं, they are a such a very blessed person. क्यों? क्योंकि उनकी जितनी भी लाइफ हमारी में जो उन्होंने उनकी की हुई ज़्यादतियाँ होती हैं या जो हमारे साथ बुरा किया हुआ होता है, उसके बाद हमारी अकल थोड़ी ठिकाने आ जाती है कि भाई हमने नेक्स्ट टाइम कहाँ, किधर, कितना, क्या, कैसे करना है। चाहे वो आपकी पर्सनल लाइफ है, चाहे वो आपका कारोबार है, चाहे वो आपका सिस्टमैटिक एक्स वाई जेड जो कुछ भी है, ठीक है। तो वो आपको चीज़ें लर्न करती हैं। बाज़ इंसान, बाज़ कारोबार, बाज़ पैसा, बाज़ औलाद, बाज़ चीज़ें आपकी ज़िंदगी में आपके लिए इबरत बनकर इसलिए आती हैं क्योंकि आपकी आजमाइश हो। और the second one is that कि उन चीज़ों से आप बहुत कुछ सीखते हैं। Whatever you want to do in your life, just think about yourself and इंशाअल्लाह time will become and you have to achieve your target. ठीक है, जो हो गया सो हो गया, लेकिन लेकिन मैं यही कहूँगी, जो बुरा करते हैं उनके साथ बुरा होता है, जो अच्छा करते हैं उनके साथ अच्छा होता है। और ये मेरे परवरदिगार का कहना है। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अगर आज का व्लॉग अच्छा लगा हो तो बराए मेहरबानी, this is my humble request, मेरे आ, इस यूट्यूब चैनल को शेयर कीजिएगा, हो सके तो लाइक कीजिएगा। और आपके वंस अगेन कीमती वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया, दिल की गहराइयों से मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।